Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, ये हमारी SOCIOLOGY की सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम first of all class 11th, फिर क्लास 12th और फिर हम स्टैंडर्ड बुक के SOCIOLOGY कंप्लीट करेंगे। ठीक है, जो भी बच्चे यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस सीरीज़ को आराम से ब्लाइंडली फॉलो कर सकते हैं, या जो भी बच्चे क्लास 11th और 12th की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये सिलेबस पूरा उन्हीं के अकॉर्डिंग है, क्योंकि जो भी notes है क्लास 11th और क्लास 12th के ही बुक एनसीईआरटी बुक के हैं, तो आप इन जो भी आपके लेक्चर्स हैं उस लेक्चर्स को फॉलो कर सकते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे फर्स्ट बुक जो है SOCIOLOGY की, उसका लास्ट चैप्टर, चैप्टर 5 RESEARCH METHODS। ठीक है, DOING SOCIOLOGY RESEARCH METHODS, ये चैप्टर का आपके नाम है। ठीक है, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी, छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि अगर किसी भी बच्चे को क्लास 11, क्लास 12 या स्टैंडर्ड बुक के SOCIOLOGY के notes चाहिए होंगे तो वो परचेज़ करने के लिए मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकता है। आइए स्टार्ट करते हैं। DOING SOCIOLOGY RESEARCH METHOD। जब आप एक सोसाइटी को देखते हो, पढ़ते हो, एनालाइज करते हो, social institution, culture, norms, value सब पढ़ते हो, तो आपको क्या करना पड़ता है, कहीं ना कहीं मेथड्स का यूज़ करना पड़ता है। ठीक है, क्या मेथड आप यूज़ करते हो उसी को हम लोग बोलते हैं रिसर्च मेथड। ठीक है, रिसर्च मेथड एक बहुत वास्ट है, लेकिन जो क्लास 11 की एनसीईआरटी है उसमें काफ़ी बेसिक लेवल पे रिसर्च मेथड दिया हुआ है। ठीक है, तो जब भी हम स्टैंडर्ड बुक करेंगे तो हम इस टॉपिक को काफ़ी वास्ट तरीके से और इन डेप्थ पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये लेक्चर्स क्लास 11th के लिए भी है और यूपीएससी के एस्पिरेंट्स के लिए भी है, तो दोनों लोग फॉलो कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। Why sociology is called a science. हम लोग SOCIOLOGY को साइंस क्यों बोलते हैं? ठीक है, तो हम लोग SOCIOLOGY को साइंस इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें मेथड्स यूज़ होते हैं, अलग-अलग मेथडोलॉजीज यूज़ होती हैं। ठीक है, अब आप लोगों को मैं फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्लियर कर दूं कि जो मेथड्स होते हैं और मेथडोलॉजी, उन दोनों में क्या होता है, डिफरेंस होता है। मेथड्स या आपको वो नॉलेज कहाँ से आएगी, मेथडोलॉजी उस नॉलेज को आप क्या करोगे, स्टडी कैसे करोगे। ठीक है, उस मेथड से आप स्टडी कैसे करोगे। तो सोशलॉजिस्ट दो जो हैं, how they acquire their knowledge. ठीक है, मेथड्स का मतलब होता है कि जो सोशलॉजिस्ट हैं वो वो कैसे उन नॉलेज को क्या करेंगे, गेन करेंगे, एक्वायर करेंगे। सम मेथडोलॉजिकल इश्यूज, मेथडोलॉजिकल का मतलब क्या होता है, refers to study of method. ठीक है, कि आप उस मेथड को स्टडी करने के लिए क्या रेफरेंस ले रहे हो, कैसे बैकग्राउंड्स ले रहे हो, ये सब चीज़ें हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ऑब्जेक्टिविटी एंड सब्जेक्टिविटी। ऑब्जेक्टिविटी और सब्जेक्टिविटी क्या होती है, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिविटी हमारा क्या होता है? ऑब्जेक्टिविटी का मतलब है जो भी चीज़ें रियल है, नेचुरल है, ठीक है, उसमें बायसनेस ना हो, उसमें आपकी कहीं भी फीलिंग्स ऐड ना हो, इमोशंस ऐड ना हो, ठीक है। तो जब भी हम ऑब्जेक्ट का बात करते हैं तो वो बिल्कुल ही रियलिटी होती है, ठीक है, बिल्कुल रियल होता है, वैल्यूज़ होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, उसमें कहीं से भी इमोशंस ऐड नहीं होते हैं। लेकिन जो भी चीज़ें हमारी सब्जेक्ट की बात आती है, ठीक है, वेट अ मिनट फ्रेंड, जब भी हमारी बात सब्जेक्ट की आती है तो हमारे सब्जेक्टिविटी में हमेशा क्या होते हैं, इमोशंस और फीलिंग्स, या हम कभी-कभी बायस्ड हो जाते हैं, हम जिसकी बातें सुनते हैं उन्हीं के इमोशंस बोलने लगते हैं, उन्हीं के वर्ड्स बोलने लगते हैं। तो सब्जेक्टिविटी में हमारे ये सब चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको पांच चीज़ें दी गई हैं, आपको उन पांचों चीज़ों में से बताना है क्या चीज़ें ऑब्जेक्टिविटी है और क्या चीज़ें हमारी सब्जेक्टिविटी है। तो वैल्यूज़ हमारे ऑब्जेक्टिविटीज़ हैं, फैक्ट्स हमारे ऑब्जेक्टिविटी हैं, प्रेफरेंसेस आपकी सब्जेक्टिविटी में आता है क्योंकि आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग काम करते हो। अनबायस्ड क्या है, ऑब्जेक्टिविटी है कि आप बायस्ड नहीं हो। न्यूट्रल कि आप बिल्कुल ही न्यूट्रल हो, ठीक है। तो वो सब हमारे ऑब्जेक्टिविटी में आता है, ठीक है। प्रेफरेंस, सोशल वैल्यूज़, फैक्ट्स, ये सब हमारी ऑब्जेक्टिविटी है। सब्जेक्टिविटी मतलब सब्जेक्टिविटी में मैंने बताया जहाँ भी फीलिंग्स, इमोशंस ऐड हो जाते हैं उन सब चीज़ों को हम लोग सब्जेक्टिविटी बोलते हैं। सोशोलॉजिस्ट जो है, social world in which they live, ठीक है, सोशल वर्ल्ड होगा। सोशोलॉजिस्ट जो होते हैं वो किस चीज़ों को स्टडी करते हैं, वो जिस सोशल वर्ल्ड में रह रहे हैं, ठीक है, उन जो वर्ल्ड में रह रहे हैं उसको वो लोग क्या करते हैं, सोशली स्टडी करने की कोशिश करते हैं। Sociologist try to take an outsider's perspective. और सोशोलॉजिस्ट जो हैं जब भी किसी चीज़ की स्टडी करते हैं तो वो हमेशा इस बात का ध्यान रखते हैं कि वो हमेशा दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें, क्योंकि हमेशा जब हम कोई चीज़ सोचते हैं, देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, तो हम हमेशा क्या करते हैं, अपना पॉइंट ऑफ व्यू सोचने की कोशिश करते हैं कि हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, हमारी फीलिंग्स क्या है, हमारे इमोशंस क्या है। लेकिन जब सोशोलॉजिस्ट किसी चीज़ की स्टडी करते हैं तो वो क्या करते हैं, हमेशा दूसरों का पर्सपेक्टिव के तरीके से क्या करने, सोचने की कोशिश करते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं सेल्फ रिफ्लेक्टिविटी, ठीक है। इस प्रोसेस को कि जब भी सोशोलॉजिस्ट दूसरे के तरीके से सोचने की कोशिश करें तो इन प्रोसेसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, self reflectivity. What is the problem in objectivity? अब जब ऑब्जेक्टिविटी के तरीके से आप क्या करते हो, किसी चीज़ को समझते हो, सोचने की कोशिश करते हो या स्टडी करने की कोशिश करते हो तो उसमें प्रॉब्लम कहाँ आती है, तो उसने पूछा है things look different from different vantage point, ठीक है। जब आप देखो, जब आप हम यहाँ हैं अभी, हम यहाँ से अगर कोई चीज़ देख रहे हैं तो वो हमें कुछ अलग दिखेगी, लेकिन हम जरा सा थोड़ा सा आप किसी और पॉइंट ऑफ व्यू से देखने की कोशिश करेंगे तो वो हमें कुछ और दिखने लगेगी, ठीक है। मतलब आप एक पहाड़ पे खड़े हो, अगर आप पहाड़ से नीचे देखते हो तो आपको शायद हो सकता है कुछ और दिखे, लेकिन जब आप पहाड़ से उतर के देखो तो शायद कुछ और दिखे। तो जब भी हम कोई एक पर्टिकुलर चीज़ को अलग-अलग पॉइंट से देखते हैं तो हमें ये पॉसिबल है कि वो चीज़ें क्या होती हैं, अलग-अलग दिखने लगती हैं। <coughs> सॉरी फ्रेंड, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आती है हमारी ऑब्जेक्टिविटी में। फिर है मल्टी पैराडिग्मिक साइंस, ठीक है। जैसा कि हम लोग साइंस जानते हैं, इसको बहुत क्या बोला जाता है, इसे multi, sorry for your disturbance, ठीक है, थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था, मैंने फ्लाइट मोड पे फ़ोन डालना भूल गई थी मैं। तो ये क्या होता है, मल्टी पैराडिग्मेटिक साइंस होता है, मतलब इसमें बहुत से अलग-अलग तरीके होते हैं। जैसे साइंस होता है कभी भी एक बार में सॉल्यूशन नहीं निकलता है, उसमें काफ़ी अलग-अलग तरीके से रिसर्च करना पड़ता है, ढूंढना पड़ता है, फॉर्मूलेज यूज़ करने पड़ते हैं। तो इसको भी क्या बोला गया है, RESEARCH METHODS को भी यही बोला गया है कि जब एक सोशलॉजिस्ट किसी चीज़ को स्टडी करने की कोशिश करता है तो उसको काफ़ी तरीके से साइंस का यूज़ करना पड़ता है, तो इसको एक बार मल्टी पैराडिग्मिक साइंस भी बोला गया है। और बायसनेस, ऐसा हो सकता है कि जब वो वर्क कर रहा हो, ठीक है, जब वो वर्क करने निकला हो तो वो जिस सोसाइटी में जा रहा हो तो वहाँ पे उसकी फीलिंग्स अटैच्ड हो जाएं, उसके इमोशंस हावी हो जाएं, या वो कुछ अलग पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने लगे, वो लोगों की आवाज़ों में बात करने लगे कि वहाँ के लोग बहुत दुखी हैं। कभी-कभी होता है कि हम किसी की बातें सुन लेते हैं, ठीक है, हम अगर वो मेरे सामने रो रहा है, रो रहा है, रो रहा है, तो मुझे क्या होना, मेरे ऊपर वो एकदम मतलब उस चीज़ों का इफ़ेक्ट पड़ जाता है, तो हम कहीं ना कहीं उसकी वॉइस बोलने लगते हैं। तो ऐसा होता है कि बायसनेस आ जाती है। सुपीरियॉरिटी और इन इन्फीरियॉरिटी होगा, वहाँ पे इंटीरियॉरिटी लिखा है बट इन्फीरियॉरिटी होगा। अगर आप सर्वे करने निकल रहे हो, आप सोशलॉजिस्ट हो, आप क्या करने चल रहे हो, किसी की स्टडी करने चल रहे हो, तो वहाँ पे कभी भी सुपीरियॉरिटी या इन्फीरियॉरिटी जैसा वर्ड्स नहीं आना चाहिए। उसके मन में, जो सोशलॉजिस्ट है उसके मन में कभी ये चीज़ें नहीं आनी चाहिए कि ये चीज़ें सुपीरियर हैं और ये चीज़ें इन्फीरियर हैं, ठीक है। उसको हर चीज़ें एक जैसी ही मान के चलनी चाहिए, ठीक है, कि ये सुपीरियर है ये इन्फीरियर है, ऐसा कुछ नहीं। वो हर चीज़ों को क्या करेगा, न्यूट्रल लेके चलेगा, ये ऐसा है तो ये ऐसा ही है, ठीक है।
फिर एक क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दो चीज़ें होती हैं, आपने बहुत बार सुना होगा, खासकर जब आप इकोनॉमिक्स पढ़ते होगे कि जब भी हम कोई स्टडी करते हैं, सर्वे करते हैं, तो हमारे सामने हमेशा दो रिजल्ट्स आते हैं, एक क्वांटिटेटिव आता है, एक क्वालिटेटिव आता है। क्वांटिटेटिव में काउंटेबल, मेजरेबल वेरिएबल्स। क्वांटिटेटिव में वो चीज़ें आती हैं, वो वेरिएबल्स आते हैं जिनको हम क्या करते हैं, आराम से काउंट कर सकते हैं, ठीक है, जिनको हम गिन सकते हैं। और एक होती है क्वालिटेटिव जो कि एब्स्ट्रैक्ट होती है, हार्ड टू मेजर, मतलब ये चीज़ें अलग होती हैं, इनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। जैसे वैल्यूज़, नॉर्म्स, बिहेवियर, ये सब चीज़ों को आप काउंट नहीं कर सकते हो और इनको आपको समझने में, इनकी वैल्यूज़ को समझने के लिए, इनकी स्टडी करने के लिए क्या होता है, काफ़ी हार्ड प्रोसेस होता है। तो इनको मेज़र करना क्या होता है, हार्ड होता है कहीं ना कहीं, ठीक है। फिर है हमारा no single unique road to sociological truth. आपको अगर SOCIOLOGY का ट्रुथ निकालना है, ठीक है, तो इसके लिए कोई एक सीधा या पर्टिकुलर रास्ता नहीं है, यूनिक रोड नहीं है। आपको एक सच्चाई तक पहुँचने के लिए काफ़ी सारे पाथ्स को अपनाना पड़ता है, ठीक है। काफ़ी सारे रोड्स होते हैं, मतलब यहाँ पे एक रोड्स बताया गया, मतलब काफ़ी सारे तरीके होते हैं, मेथड्स होते हैं जिनको आपको क्या करना पड़ता है, यूज़ करना पड़ता है। देन आप क्या कर सकते हो, किसी एक पर्टिकुलर सोशोलॉजिकल ट्रूथ पे पहुँच सकते हो। Primary data and secondary data. Primary data क्या होता है, produce fresh, secondary data already existing data. अब हमें हमेशा दो तरीके के, जब भी हम कोई स्टडी करने निकलते हैं तो हमें हमेशा क्या होते हैं, दो तरीके के फैक्ट्स मिलते हैं या दो तरीके के डाटा मिलते हैं। पहला डाटा हमारा होता है प्राइमरी डाटा और दूसरा डाटा होता है हमारा सेकेंडरी डाटा। प्राइमरी डाटा वो होता है जो आपने तुरंत तुरंत क्या किया हो, बनाया, प्रोड्यूस फ्रेश, ठीक है, मतलब ये डाटा आपने सर्च किया है, आप होम टू होम गए हो, देन आपको ये डाटा मिला है, ठीक है। और सेकेंडरी डाटा क्या होता है कि ऑलरेडी किसी ने क्या किया है, होम टू होम जाके एक डाटा कलेक्ट करके रखा है, आपने बस उस डाटा को उठाया है, उसमें कुछ चेंजेस किए, देन आपने क्या कर दिया है, प्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। तो आप जब भी किसी सर्वे पे या स्टडी पे निकलते हो तो आपको हमेशा दो तरीके के डाटा मिलते हैं, primary data and secondary data. Primary data पूरा आपका बनाया हुआ होता है और secondary data already used data होता है, ठीक है, मतलब ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डाटा, मतलब उसको किसी ने सर्वे करके रखा है। अब micro level and macro level, ठीक है, माइक्रो हमेशा वर्क दो लेवल पे होता है, माइक्रो लेवल पे होगा या तो मैक्रो लेवल पे होगा, ठीक है। आप रिसर्च क्या करोगे, दो लेवल पे कर सकते हो, माइक्रो लेवल या मैक्रो लेवल। माइक्रो लेवल में आपको बता दूं कि छोटा लेवल होता है, ठीक है, इसकी जो साइज होती है वो कम होती है, और मैक्रो लेवल हमेशा बड़े पैमाने पे वर्क होता है।
माइक्रो लेवल में हमारा आता है इंटरव्यू, पार्टिसिपेंट और ऑब्जर्वेशन, ठीक है। इंटरव्यू का मतलब क्या होता है, आप डायरेक्ट एक एक लोगों से मिलो, क्वेश्चन करो, आंसर करो और क्या करो, उनकी चीज़ें जो हैं वो नोट डाउन करो, ठीक है। और पार्टिसिपेंट, जो भी लोग उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, आप क्या करो, उनको ऑब्जर्वेशन करो, ठीक है, कि वो कैसे हैं क्या हैं, देन आप कोई डाटा निकालो। और दूसरा है मैक्रो लेवल। मैक्रो लेवल पे क्या होता है, हम लार्ज लेवल पे काम करते हैं कि एक पूरे कोई पर्टिकुलर नहीं, हम एक यूनिट वाइज वर्क करते हैं। और इसमें हमेशा सर्वे इंक्लूड होता है कि जो सर्वे होते हैं बड़े बड़े लेवल्स पे, वो चीज़ें क्या होती हैं मैक्रो में इंक्लूडेड होती हैं। तो इतना मुझे ऐसा लगता है कि आपको जो भी ये मेथड्स होंगे ये, ठीक है, कि क्या प्रॉब्लम्स आती हैं ऑब्जेक्टिविटी में, तो ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, ठीक है, कि क्या आता है, प्राइमरी डेटा होता है, सेकेंडरी डेटा होता है, माइक्रो पे होता है, मैक्रो पे होता है, क्वालिटेटिव होता है, क्वांटिटेटिव होता है, सुपीरियॉरिटी इन्फीरियॉरिटी होता है, साइंसेज होते हैं, बायसनेस आ जाती है, ये सब कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं जो कि हमारे ऑब्जेक्टिविटी में कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर है ट्रायंगुलेशन। ट्रायंगुलेशन क्या होता है? ट्रायंगुलेशन होता है use of multiple methods to bear on the same research problem from different vantage point, ठीक है। आपके पास कोई एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, आपके पास एक प्रॉब्लम है, लेकिन आप उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए, उस रिसर्च को पूरा करने के लिए क्या करते हो, अलग अलग मेथड्स यूज़ करते हो। आपका कोई पर्टिकुलर मेथड से क्या हो रहा है, एक सिंगल मेथड से आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, आप उसको अलग अलग ग्रुप्स में अलग अलग पॉइंट्स पे जाते हो, अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू आप जाते हो, देन अलग अलग मेथड्स यूज़ करते हो, देन आप क्या करते हो, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हो। तो उस टाइप के प्रॉब्लम्स को हम लोग बोलते हैं ट्रायंगुलेशन। इसमें भी आता है हमारा पार्ट। अब इसमें चार तरीके आते हैं, ठीक है। इन चारों तरीकों को हम क्या करेंगे, डीप में पढ़ेंगे, पढ़ने की कोशिश करेंगे। पहला है हमारा पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, नेक्स्ट है हमारा फील्ड वर्क, देन हमारा सर्वे और इंटरव्यू। आप लोग समझ सकते हैं जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं तो उसमें हर चीज़ की लिमिटेशंस, एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस दोनों होते हैं। तो हम इन चारों चीज़ों का, क्योंकि मेथड्स है ना, तो ये चार ही मेथड्स होते हैं जिससे आप क्या करोगे, किसी चीज़ का रिजल्ट निकाल सकते हो। तो इन चारों मेथड्स को हम क्या करेंगे, डीप में पढ़ने की कोशिश करेंगे। पहला है हमारा पार्टिसिपेंट्स ऑब्जर्वेशन। पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या होता है, sociologist need to participate in the society. जो सोशोलॉजिस्ट होते हैं, जो स्टडी करने निकले हैं, उनको क्या करना पड़ता है, सोसाइटी, जिस सोसाइटी का उनको सर्वे या जिस सोसाइटी का उनको स्टडी करना है, उस सोसाइटी में उनको खुद जाके रहना पड़ता है, पार्टिसिपेट करना पड़ता है। मतलब वो लोग जो वर्क करते हैं, वो लोग जहाँ रहते हैं, आपको भी वहीं जाके रह के उन्हीं के अकॉर्डिंग वर्क करना है। Whole way of life of a community, वो जिस लाइफ को जी रहे हैं, ठीक है, आपको सेम वही लाइफ जीना है, उनके साथ रहना है। देन उस पर्टिकुलर कम्युनिटी का कैसे जीने का पूरा तरीका है, उसको क्या करना है, फाइंड आउट करना है।
It is often called field work. इसको हम लोग फील्ड वर्क भी बोलते हैं कि आप फील्ड पे निकले, वहाँ उस कम्युनिटी तक आप गए, देन आपने क्या किया, एक एक लोगों को समझा, वो कैसे रहते हैं, कैसे खाते हैं, कैसे पीते हैं, हर कुछ समझा। देन आपने क्या किया, एक जो भी आपका रिजल्ट था वो आपने दिया। The idea of going into the field early, ठीक है, इसी को हम लोग बोलते हैं कि आप लोग क्या, ये एक आइडिया है कि आप क्या करते हो, फील्ड पे जाने का सोचते हो, ठीक है। अर्ली एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो थे, जो पहले क्या करते थे, लोगों को पढ़ते थे, एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो ह्यूमन बिहेवियर को पढ़ते थे, वो हमेशा प्रिमिटिव कल्चर को पढ़ते थे। जो भी चीज़ें रिटर्न है वो उसको उठा के पढ़ते थे, समझने की कोशिश करते थे, ठीक है। आर्म चेयर स्कॉलर्स भी हम लोग उनको बोलते थे, ठीक है। आर्म्स चेयर मतलब वो एक चेयर पे बैठे बैठे क्या करते थे, सारा चीज़ पढ़ते थे, स्टडी करने की कोशिश करते थे। वो लोग हमेशा क्या करते थे, सेकेंडरी सोर्स का यूज़ करते थे, ठीक है, कि उनको जो रिटर्न सोर्सेज पहले से लिखे हुए हैं वो क्या करेंगे, उसी सोर्सेज का क्या करते थे, यूज़ करते थे। द गोल्डन बफ जैसे जेम्स फ्रेजर की है, वो भी क्या है, सेकेंडरी सोर्स से बनी हुई है। और एमाइल डर्किम की जो प्रिमिटिव रिलीजन है वो भी क्या है, सेकेंड सोर्स से बनी हुई है। आप लोग अगर ये जो एग्जाम्पल्स हैं आप इसको नोट डाउन करते हो तो अगर आप यूपीएससी के एस्पिरेंट्स हो तब तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है कि आप क्या कर सकोगे, एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करोगे। और अगर जो CLASS 11 के बच्चे हैं वो भी क्या कर सकते हैं, ये सब एग्जाम्पल्स आप लोग लिख सकते हैं कहीं, तो आपके जो आंसर्स हैं, आप जो एग्जाम में आंसर्स लिखोगे तो उसमें एग्जाम्पल्स है कि जब आप इस आंसर्स को पुट करोगे तो आपके रिजल्ट्स क्या होंगे, बेटर होंगे, ठीक है, आपको नंबरिंग अच्छी मिलेगी। What did the social anthropologist actually do when going to do field work, ठीक है, जो सोशल एंथ्रोपोलॉजिस्ट होते हैं जब वो एक्चुअली में फील्ड वर्क पे जाते हैं तो वो एक्चुअली में क्या करते हैं, ठीक है, ये देखना है हमें। सेंसेस ऑफ द कम्युनिटी, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, कम्युनिटी की जो सेंसस रिपोर्ट होती है, जैसे आपने देखा होगा सेंसस मेथड, तो वो लोग कहीं ना कहीं उस चीज़ों को अपने पास रख लेते हैं, उस कम्युनिटी के सेंसस को जानने की कोशिश करते हैं। Physical layout of the village, कि वो विलेज में कितने लोग रहते हैं, क्या एरिया है, कैसे वर्क होता है, वो लोग कहीं ना कहीं उस विलेज के बारे में क्या करेगा, पूरी इंटरनल नॉलेज जो भी होगी वो ले लेगा, ठीक है। Construct genealogy, the study of families, family history, वो क्या करेगा, एक अपने दिमाग में क्या करेगा, कहीं ना कहीं उन लोगों के बारे में सब जान लेगा, एक थिंकिंग बना लेगा कि उनकी फैमिलीज़ कैसी हैं, उनकी फैमिली हिस्ट्री क्या रही है, ठीक है, तो वो इन सब चीज़ों को जान लेगा। इन, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं जीनियोलॉजी।
किनशिप सिस्टम ऑफ कम्युनिटी, कि उस जो पर्टिकुलर कम्युनिटी है उसका ख़ानदानी सिस्टम क्या चला आ रहा है, उस ख़ानदानी सिस्टम को वो क्या करेगा, प्रॉपरली स्टडी करेगा। इन्फॉर्मेंट्स ऑफ प्रिंसिपल इन्फॉर्मेंट्स, उस पर्टिकुलर कम्युनिटी में उनको क्या कर सकता है, कौन इन्फॉर्मेशन दे सकता है। पहले तो वो ये जानेंगे कि क्या इन्फॉर्मेशन उनको लेनी है, ठीक है, और फिर वो देखेंगे कौन उनको इन्फॉर्मेशन दे सकता है। तो पर्टिकुलरली क्या करेंगे, वो उन्हीं लोगों के पास जाके मिलेंगे। फिर Bronisław, the invention of field work, जो ब्रॉन्सलो हैं उन्होंने ही क्या किया था, ये फील्ड वर्क का इन्वेंशन किया था। ट्रोबिंदो आइसलैंड में वो डेढ़ साल रहे थे। Discipline to gain acceptance as a rigorous science, ठीक है, वो जो ब्रॉन्सलो थे वही सबसे पहले क्या किए थे, फील्ड वर्क का इन्वेंशन किए थे। वो जो टॉर्बिंडो आइसलैंड है उसमें डेढ़ साल वो रहे थे, तब से क्या हो गया, ये एक डिसिप्लिन मानने लगा गया, ये एक साइंस की तरह यूज़ होने लगा लोगों को समझने पढ़ने के लिए। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, रेडक्लिफ ब्राउन जो थे उन्होंने अंडमान और निकोबार आइसलैंड की स्टडी की थी। Evans Pritchard on the Nuer in the Sudan, उन्होंने इसकी स्टडी की थी। Franz Boas on Native American tribes in USA और मैग्रेट मियर ने समूसा समूआ, ये लोग थे कि कुछ आइसलैंड का क्या किए थे, फील्ड वर्क किए थे। ये एक एग्जाम्पल की तरह आप क्या कर सकते हो, यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिर है हमारा फील्ड वर्क इन SOCIOLOGY। जो फील्ड वर्क होता है SOCIOLOGY में वो क्या होता है, डिफरेंट इन इट्स कंटेक्स्ट, ठीक है। अलग अलग कंटेक्स्ट से जब आप देखते हो, आपकी क्या चाहत है, आपको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो वो हर पॉइंट पे क्या होती है, डिफरेंट होती है। आप किसी भी फील्ड वर्क को अलग नहीं बोल सकते हो। आप किस कम्युनिटी में जा रहे हो, आप किस सोसाइटी में फील्ड वर्क करने जा रहे हो, आप किस आइलैंड में जा रहे हो, किस कंट्री में जा रहे हो, ये हमेशा क्या होता है वहाँ के हिसाब से अलग होता है, चेंज होता रहता है। Did field work among all sorts of communities, क्या जो फील्ड वर्क होता है वो हर कम्युनिटीज़ में होता है? विलियम फूटी वाइटी अमेरिकन सोशोलॉजिस्ट थे, उन्होंने एक फेमस बुक लिखी थी स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी। वो वहाँ पे क्या थे, जो वो डेढ़ साढ़े तीन साल रहे थे, देन उन्होंने स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी के बारे में वहाँ जाके रहे थे, फील्ड वर्क किया था, देन उन्होंने ये बुक लिखी थी। माइकल बुरेवे अमेरिकन सोशोलॉजिस्ट थे, उन्होंने मैनिचिस्ट इन शिकागो फैक्ट्री, वो उस फैक्ट्री में गए थे, एक एज अ फैक्ट्री वर्कर उन्होंने काम किया था और देन उन्होंने ये मैनचिस्ट इन शिकागो फैक्ट्री बुक लिखी थी, ठीक है।
उन्होंने हमें बताया था कि जो विलेजेस है उसमें क्या होते हैं, बहुत ही बाउंडेड कम्युनिटी होती है कि एक रिलीजन जो चला आ रहा है लोग उसी को फॉलो करते हैं, एक ही तरीके से वर्क करते हैं, एक ही तरीके से खाते पीते रहते हैं, ठीक है। उन्होंने बताया था लोग बहुत बाउंडेड हैं, एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट रहते हैं। Village studies were more important, ठीक है। उन्होंने ये बताया था कि विलेज की स्टडी करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि डेवलपिंग रूरल एरिया, उस टाइम जो रूरल इंडिया था वो डेवलप्ड हो रहा था, ठीक है, डेवलपिंग स्टेज पे था, आज भी है। तो उस टाइम क्या है, एक विलेज को पढ़ना, समझना, वहाँ के लोगों को जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। Wait minute. Some limitations of participant observation. अब कुछ लिमिटेशंस भी हैं पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन की, देख लेते हैं। Human behaviour changes with time and place, ठीक है। जो सोशोलॉजिस्ट है, जो ह्यूमन बिहेवियर है, ठीक है, जो सोशोलॉजिस्ट जिस भी कम्युनिटी में जा रहा है, ठीक है, वो उसी टाइम का क्या करता है, जो भी उनकी बिहेवियर है वो स्टडी करता है। लेकिन क्या होता है, ह्यूमन बिहेवियर टाइम और प्लेस के अकॉर्डिंग चेंज होता है। इस जगह पे ये है, आज दो तीन साल तक उसका बिहेवियर ये, कल चेंज हो जा सकता है, ठीक है। तो ये इसका एक लिमिटेशंस था कि जो ह्यूमन बिहेवियर होता है वो टाइम और प्लेसेस के हिसाब से चेंज हो जाता है। तो जो रियल जो फैक्ट है, जो डेटा है, वो काफ़ी टाइम तक काम नहीं करता है। बायसेस, ठीक है, बायसेस आ सकते हैं कि जब भी हम जाते हैं, एक्चुअली में हम अगर किसी गरीब के पास गए या किसी ऐसे लोगों के पास गए जो बहुत इमोशनल है, उसने मुझे अपनी कहानी सुनाई, तो मैं क्या होगा, बायस्ड हो गया कि उसी की तरफ से मैं बोलने लगूंगा, मुझे उसकी स्टोरी अच्छी लग गई। टाइम, ये टाइम टेकन भी होता है काफ़ी, ठीक है, टाइम के अकॉर्डिंग कुछ चेंजेस आ सकते हैं। समथिंग इज़ कॉमन और एक्सेप्शनल, ठीक है। अब हमें ये नहीं पता होता है कि जो डेटा है वो कॉमन चीज़ों का है या एक्सेप्शनल चीज़ों का है, ठीक है। कुछ चीज़ें कभी-कभी कॉमन होती हैं और कुछ चीज़ें कभी-कभी एक्सेप्शनल होती हैं। वॉइस ऑफ पीपल और द रिजर्व, ठीक है, या तो आप क्या कर रहे हो, ऐसा भी हो सकता है कि आपने जो डेटा दिया है, आपने जो बातें बताई है वो आपकी वॉइस ना हो, वो लोगों की आवाज़ हो, आपने उसी को लिखा हो या आपने अपनी बातें बोली हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें कभी-कभी क्लियर नहीं होती हैं। Different styles of doing village studies. अब क्या है, एक विलेज की स्टडी करने के लिए काफ़ी अलग-अलग स्टाइल्स यूज़ किए जाते हैं। Behind mud walls, William and Urelte, Weiser, Jajmani system, ये सब कुछ राइटर्स हैं जिन्होंने अलग-अलग तरीके से स्टडी की थी और ये बुक लिखी थी। M N Srinivas the remembered village, उन्होंने एक बुक लिखी थी। इस बुक को रिमेंबर्ड विलेज इसलिए बताया था क्योंकि उन्होंने जहाँ भी स्टोरी लिखी थी उस विलेज की वो खो गई थी, तो उनको जो भी चीज़ याद था वो उन्होंने एक रिमेंबर याद कर करके ये बुक लिखी थी, इसलिए उन्होंने द रिमेंबर्ड विलेज इसका नाम रखा था। और S C Dubey Indian village, इन्होंने ये बुक लिखी थी।
नेक्स्ट है हमारा सर्वे। सर्वे क्या होता है? टू प्रोवाइड एंड ओवरव्यू, ठीक है, ये हमें एक जो चीज़ें हो रही हैं उसका एक ओवरव्यू देता है, ठीक है, जो भी हम सर्वे करते हैं उसका एक ओवरव्यू देता है। रिस्पॉन्डेंट्स, ये रिस्पॉन्ड हमें बताता है कि क्या है नहीं है। इन्वेस्टिगेटर और टेलीफोनिक कन्वर्जेशन, ठीक है, या तो इन्वेस्टिगेटर जाके डायरेक्टली पूछता है या तो आप टेलीफोन पे बात करके किसी से पूछते हो सर्वे में। क्वेश्चनियर, इसमें क्या होता है, आप क्वेश्चंस पहले से प्रिपेयर करते हो और वही फॉर्म जाके क्या करते हो, फिल कराते हो लोगों से। इलेक्ट्रॉनिकली भी आजकल चीज़ें होती हैं। सैम्पल सर्वे, सैम्पलिंग थ्योरी, जो सैम्पल सर्वे होता है वो क्या होता है कि आप एक पर्टिकुलर सोसाइटी का क्या कर लो, कुछ ले लो, ठीक है, तो आप मतलब थोड़े से लेवल पे क्या करो, उसको सर्च करो और आप क्या करो, एक अंदाज़ा लगा लो। तो ऐसे भी मेथड्स यूज़ होते हैं। Sample selection process depend on, एक minute friends, sample selection process depends on two main principles, ठीक है, जो सैम्पल सिलेक्शन प्रोसेस होता है उसके दो मेन प्रिंसिपल्स होते हैं, उसी पे वो वर्क करता है। All the relevant sub group in the population should be organised and represented in the sample. जितने भी आप सब ग्रुप्स ले रहे हो वो क्या होने चाहिए, अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड होने चाहिए, ठीक है। जैसे आप गरीब का ले रहे हो तो किस टाइप के गरीब है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, अबव पॉवर्टी लाइन है, या थोड़े से वेल्दी हैं, किन के पास घर है, किन के पास घर नहीं है, ठीक है, एक ऑर्गेनाइज्ड होने चाहिए और उनको सैंपल में रिप्रेजेंट करना चाहिए, ठीक है, कि ये इस ग्रुप का है, ये इस ग्रुप का है, ठीक है। स्ट्रेटा हर चीज़ का बटा होना चाहिए कि जो अलग-अलग साइजेस के हैं, अलग-अलग कैटेगरीज के हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत अलग-अलग डिफरेंट साइजेस के लोग होते हैं, कैटेगरीज होती हैं, तो हर कैटेगरीज का हमें सैंपल लेना चाहिए, हर साइज ऑफ पॉपुलेशन के हमें क्या करना चाहिए, सैम्पलिंग करनी चाहिए। The second principle of sample selection is that the actual unit, person of village or household should be based purely on chances. ठीक है, कि आप किस पर्सन को ले रहे हो, किस विलेज को ले रहे हो, किस हाउस होल्ड को ले रहे हो, ये पूरा का पूरा क्या होता है, एकदम रैंडमली, रैंडमली होता है, ठीक है, कि ये पूरा का पूरा चांस पे डिपेंड करता है कि चा-, बाई चांस जिसको आप ले लो। तो इस टाइप के सैम्पलिंग को हम लोग रैंडम सैम्पलिंग भी बोलते हैं। How a survey sample is actually selected. अब जो सर्वे सैंपल होता है उसको कैसे हम लोग सेलेक्ट करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक रिसर्च डिज़ाइन बनाते हैं, हमें किस तरीके से रिसर्च करना है, ठीक है। फिर हम एक हाइपोथेसिस बनाते हैं कि क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, किस प्रॉब्लम से हम कैसे डील कर सकते हैं। फिर प्रॉब्लम फॉर द रिसर्च, ठीक है, कि उस रिसर्च में पर्टिकुलरली क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं, क्या नहीं आ सकती हैं। फिर हम क्या करते हैं, लिस्ट करते हैं, हर चीज़ों को अलग-अलग लिस्ट करते हैं कि ये लोग बिग ग्रुप के हैं, लोग स्मॉल ग्रुप के हैं। फिर टेकिंग फ्रॉम ईच स्ट्रेटा, फिर हम जो अलग-अलग लिस्टिंग किए होते हैं हम लोग हर लिस्टिंग से, हर स्ट्रेटा से लोगों को लेते हैं और उनसे पूछते हैं।
It is necessary that sample will closely, closely resemble the characteristics of the population. There may be slight differences, but the chance of such de- deviations occurring can be specified. ठीक है, ऐसा होता है, हमेशा हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो भी हम सैम्पलिंग कर रहे हैं वो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग करें और एक बड़े लेवल पे करें। ऐसा नहीं कि पॉपुलेशन थाउजेंड लोगों की है तो हम एक लोगों का ही सैम्पलिंग करें, कम से कम हमें हमें सौ लोगों की सैम्पलिंग करनी चाहिए। ठीक है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं margin of error. Margin of error हम लोग किसको बोलते हैं? Because of small sample. अगर आप कम लोगों का सैम्पलिंग करते हो तो इसको हम लोग इस प्रोसेस को, अगर काफ़ी लार्ज पॉपुलेशन है और आप काफ़ी कम लोगों का सैंपल कर रहे हो तो इस जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं मार्जिन ऑफ एरर की गलती होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि आप जब तक हज़ार लोगों में से सौ लोगों की सैम्पलिंग नहीं करोगे तब तक एक आप अंदाज़ा कैसे लगाओगे कि क्या चीज़ मैक्सिमम जो जनता है, मैक्सिमम पॉपुलेशन क्या चीज़ अपनाती होगी। आप दस लोगों से तो पता नहीं कर सकते हो। बिगिन द सैम्पल, ठीक है, बिगर द सैम्पल रिप्रेजेंटेटिवनेस, आप जितना ज़्यादा सैम्पलिंग करोगे उतना ज़्यादा आपको रिस्पॉन्स मिलेगा और उतने ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव क्या होंगे आपके सामने आएंगे। इसके लिमिटेशंस क्या-क्या होते हैं? इसके लिमिटेशंस होते हैं cost of depth of coverage, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है, ठीक है, कि मतलब इसमें काफ़ी ज़्यादा चार्जेस लगते हैं। टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है कि आप जाओ एक एक लोगों की सैम्पलिंग करो, सर्वे करो, ये क्या होता है काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। Questionnaire to be handled carefully, जो भी आप क्वेश्चनियर बनाए हो मतलब फॉर्म बनाए हो उसको आपको क्या करना पड़ता है, एक एक लोगों से अच्छे से फिल कराना पड़ता है, उसको केयरफुली रखना होता है। ऐसा नहीं होता है कि आप किसी को भी क्वेश्चनियर दे दो वो किसी भी तरीके से फिल कर ले, नहीं, आपको एक एक क्वेश्चनियर को अच्छे से फिल कराना होता है, उस पर ध्यान देना होता है और फिर उसको अच्छे से रखना भी होता है। फिर होता है नॉन सैम्पलिंग एरर, ठीक है, जितने को भी आपने सैम्पलिंग नहीं की है, ठीक है, तो वो गलतियां होने के चांसेस होते हैं बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट है हमारा इंटरव्यू। इंटरव्यू हमारा क्या होता है, वेट अ मिनट फ्रेंड, इंटरव्यू हमारा क्या होता है, guided conversation between the researcher and the respondent. इसमें क्या होता है, गाइडेड, आपको गाइड किया जाता है कि आप कैसे लोगों से क्वेश्चन करोगे। इसमें क्या होता है, जो रिस्पॉ-, रिसर्चर होता है, जो रिसर्च कर रहा होता है और जो उसका आंसर देने वाला होता है, उन दोनों के बीच क्या होता है, कुछ कन्वर्सेशंस होती हैं, बातचीत होती है। स्ट्रक्चर्ड और नॉन स्ट्रक्चर्ड, ये स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है, पहले से पता भी हो सकता है, ठीक है, और ये नॉन स्ट्रक्चर्ड भी हो सकता है कि हमें कुछ पता नहीं, अचानक से हम क्या लोगों से पूछने लगे। डिफर्ड अकॉर्डिंग टू सर्कमस्टेंसेस, ठीक है, ये पूरे तरीके से सर्कमस्टेंसेस क्या है, कैसी सिचुएशन है, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, ये चेंज हो सकता है। रिलाइंग ऑन मेमोरी, कुछ चीज़ें होती हैं हम मेमोरी में याद कर लेते हैं कि ठीक है हमें यही चीज़ करना है।
ठीक है। और मे गो अननोटिस, ठीक है, कुछ चीज़ें हम क्या करते हैं अननोटिस भी कर सकते हैं कि चलो हमें ध्यान नहीं था तो हम नहीं पूछे। की इन्फॉर्मेंट्स, कुछ चीज़ें होती है कि हमें की इन्फॉर्मेंट ये पता है, हम ये, ये पूछ लिए रैंडमली, बस इससे ज़्यादा हमें नहीं चाहिए। और इंटेंसिव इंटरव्यूज़, कुछ कुछ होते हैं इंटेंसिव इंटरव्यूज़ होते हैं कि जिसमें आपको पता है क्या पूछना है, पहले से सब कुछ पता है क्या पूछना है, क्या जानना है, कैसे करना है, तो उस टाइप को हम इंटेंसिव इंटरव्यू भी कहते हैं। तो ये चैप्टर और साथ साथ ये फर्स्ट बुक हमारी यहीं पे कंप्लीट होती है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अगर फिर भी कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much for watching my video and please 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 like, subscribe and share my channel. Chapter over होने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि अगर किसी भी बच्चे को क्लास इलेवन, ट्वेल्थ या सोशलॉजी के स्टैंडर्ड बुक के हैंड रिटन नोट्स अगर आपको चाहिए होंगे तो आप परचेस करने के लिए मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। Thank you very much and keep supporting.